वेलकम. आज की वीडियो में हम बात करेंगे वाचन कौशल क्या होता है, इसकी परिभाषाएं, इसका महत्व और इसके उद्देश्य। सबसे पहले हम बात करेंगे कि वाचन कौशल क्या होता है। भाषा शिक्षण का उद्देश्य केवल अक्षर ज्ञान कराना ही नहीं होता, बल्कि विद्यार्थी कुशलता से पढ़े और पढ़ाने के लिए आतुर रहे तथा ज्ञान प्राप्त कर आनंदित हो, तभी जो पढ़ना है वो अर्थपूर्ण हो सकता है। साक्षरता की बड़ी समस्या लोगों को केवल यह सिखाना नहीं है कि वे कैसे पढ़ें, बल्कि ये सिखाना है कि वे पढ़ें, पढ़ने के लिए लालायित रहें, उनमें पढ़ने के लिए अनुराग उत्पन्न हो, उनमें पढ़ने में आनंद की अनुभूति होने लगे। यदि विद्यार्थी अपनी वाचन योग्यता का विकास कर लेता है तो उसकी भौतिक और मानसिक वृद्धि होती जाती है, क्योंकि संसार में अधिकतर ज्ञान लिखित रूप में उपलब्ध है जिसको पढ़ने की आवश्यकता है। वाचन शिक्षण पर विचार विमर्श करने से पहले वाचन के अर्थ को जान लेना अत्यंत आवश्यक होगा। वाचन से अभिप्राय लिपिबद्ध सामग्री को पढ़कर विचार एवं भाव ग्रहण करना, मीन्स के जो हमारे पास लिखा हुआ कोई भी किसी भी तरह का कंटेंट है उसको पढ़ना और उस पर अपने जो भाव है वो व्यक्त करना और उसके भाव ग्रहण करना। इसके अतिरिक्त तो उसका प्रयोग भी करना सिखाना इसकी उपयोगिता को बढ़ाता है। अगर हम पढ़ना जानते हैं, हम वाचन कर सकते हैं, तो हमने इसकी उपयोगिता भी करनी है। लुइस महोदय ने वाचन को इस प्रकार परिभाषित किया है, वाचन एक साधन है जिसके माध्यम से बालक संपूर्ण मानवता की संचित ज्ञानराशि से परिचित होता है। दूसरी परिभाषा है कैथरीन ओकॉनर के अनुसार, वाचन वह जटिल सीखने की प्रक्रिया है जिसमें सुनने के गतिवाही माध्यमों का मानसिक पक्षों से संबंध होता है। इन परिभाषाओं से ये स्पष्ट है कि वाचन में जब तक विद्यार्थी निपुण नहीं होता उसे अधिक से अधिक ज्ञान प्राप्त करने में कठिनाई आ सकती है। वाचन एक कला है। वाचन की जीवन के हर क्षेत्र में आवश्यकता होती है। अतः पाठक को वाचन प्रक्रिया की कुछ जो तत्व हैं उनके बारे में जानकारी होनी चाहिए, जैसे कि वर्णों की पहचान, उच्चारण पर ध्यान, लय तथा विराम, प्रतीक ध्वनि, लिपिबद्ध शब्दों को पढ़ना, अर्थ ग्रहण करना। मीन्स वाचन में ये सब कुछ आता है। अब हम बात करेंगे वाचन की आवश्यकताएं एवं महत्व। सबसे पहले वाचन व्यक्तित्व के विकास का साधन है और आपने जो इसका हेडिंग बनाना है तो आपने क्या लिखना है? व्यक्तित्व के विकास का साधन। आत्म प्रकाशन मनुष्य की प्रमुख आवश्यकता है, मीन अभिव्यक्ति, अपने आप को दूसरों के सामने व्यक्त करना, ये सभी जो मनुष्य हैं उनके लिए ज़रूरी है। अपने भावों और विचारों को व्यक्त कर संतुष्टि प्राप्त करता है। कौन प्राप्त करता है? मनुष्य। अभिव्यक्त न कर पाने की स्थिति में व्यक्ति में विभिन्न प्रकार की कुंठाएं व्याप्त हो जाती हैं। मीन के वो अपने बारे में गलत सोचने लगता है कि उसमें कॉन्फिडेंस नहीं है, वो अपनी बात दूसरों के सामने अच्छे ढंग से नहीं रख सकेगा, या उसकी बात मानी नहीं जाएगी, वो अपनी बात को किसी से मनवा नहीं पाएगा और उसका व्यक्तित्व बाधक हो जाता है। मीन्स उसकी जो डेवलपमेंट होनी थी वो नहीं हो पाती। आगे है दैनिक कार्यों में वाचन अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आप लिखेंगे दैनिक कार्यों में महत्वपूर्ण। आजकल सामाजिक कार्यकलापों में वाचन के बिना सामाजिक व्यवहार असंभव होता है, क्योंकि वाचन बहुत ज़रूरी है। अगर हमने सामाजिक व्यवहार करना है तो उसके लिए वाचन ज़रूरी है। वाचन की सामाजिक उपयोगिता है, क्योंकि हम समाज में रह रहे हैं, हम मनुष्य हैं, तो हमारे लिए वाचन उपयोगी है। आगे है ज्ञान पिपासा को शांत करने के लिए, इसका आप हेडिंग भी ऐसे बना सकते हो। वाचन अत्यंत उपयोगी होता है, क्योंकि जो हम और जानने की इच्छा है हमारे अंदर, उसको हम शांत कैसे कर सकते हैं? सिर्फ वाचन की सहायता से। स्कूल, कॉलेज, पाठ्य पुस्तकों से तो केवल सीमित ज्ञान प्राप्त होता है। आधुनिक युग में, आधुनिक युग के अनुसार विशिष्ट ज्ञान है जो विशेष है हमारे लिए, केवल नई नई पुस्तकों के साथ ही संभव है। वाचन के बिना पुस्तकों से लाभ प्राप्त करना असंभव है। आगे है शिक्षा प्रक्रिया का संचालन। आप ऐसे इसका एक हेडिंग बना लेना। सभी शिक्षण सत्रों पर वाचन से ही जो शिक्षा है वो प्रारंभ होती है। बिना वाचन शिक्षा संभव नहीं है। अगर हम चाहें कि हमने शिक्षा प्राप्त करनी है मगर हमें वाचन करना नहीं आता तो शिक्षा का कोई जो संभव है वो बिल्कुल नहीं हो पाएगा इसके बिना। मानव का मानसिक एवं बौद्धिक विकास भी वाचन पर निर्भर करता है। आगे है वाचन अंतरात्मा की अभिव्यक्ति। आप इसका ही हेडिंग बनाना है कि वाचन क्या है, ये अंतरात्मा की अभिव्यक्ति है। मीन्स जो हमारी अंतरात्मा है ये उसको प्रकट करती है। वाणी के माध्यम से वह अपनी प्रकृति का सुधार एवं सद्वृत्तियों का विकास भी करता है। देखो, जब हम कुछ भी बोलते हैं तो बोलने से हमारे बारे में दूसरों को पता चलता है कि इसकी प्रकृति कैसी है। तो अगर हमें कुछ कमी है तो हम उसका सुधार कर सकते हैं। आगे शिक्षा प्राप्ति में महत्वपूर्ण स्थान, इतना हेडिंग बनाना। वाचन है जो शिक्षा प्राप्ति में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। मौखिक अभिव्यक्ति में सस्वर वाचन के लिए सस्वर वाचन निरंतर अभ्यास से ही विद्यार्थी कुशल बनता है। मीन्स अगर जो विद्यार्थी है वो मौखिक अभिव्यक्ति में अच्छा होना चाहता है तो कुशल बनना चाहता है तो वो वाचन से निरंतर अभ्यास करेगा तो ही संभव होगा। इसके अतिरिक्त साहित्य के अध्ययन की ओर अनुग्रसर करना और रचना कार्य का विकास करना वाचन से ही संभव है। और हम चाहते हैं कि हम बच्चों को साहित्य को पढ़ने के लिए प्रेरित करें तो वो वाचन के साथ ही संभव होगा। वाचन सभी विषयों के शिक्षण में सहायक होता है। अध्यापक अपने शिक्षण की तैयारी भी वाचन से करते हैं। विद्यार्थी परीक्षाओं की तैयारी पाठ्य पुस्तक के वाचन से करते हैं। मीन्स जो वाचन है वो अध्यापक है, विद्यार्थी हैं, सामान्य लोग हैं, सभी के लिए ज़रूरी है, सभी के लिए महत्वपूर्ण है। आगे है सामाजिक जीवन में किसी संदेश सुनाना। मतलब हेडिंग बनाएंगे आप, सामाजिक जीवन में संदेश सुनाना या भेजना। हुण अगर हमने, हमारे पास कोई भी संदेश है तो हम किसी को सुनाना चाहते हैं, भेजना चाहते हैं, पत्र पढ़ना है, कहीं किसी का अभिनंदन व्यक्त पढ़ना है, इन कोई भी अवसरों में वाचन एक सामाजिक उपयोगिता माना जाता है। अगर हमें वाचन करना नहीं आएगा तो हम किसी पे, किसी भी तरह का जो संदेश है हमारे पास, उनको हम दूसरों के सामने नहीं पढ़ पाएंगे, पत्र नहीं पढ़ पाएंगे, कोई भी किसी भी तरह का संदेश हो तो हम किसी व्यक्ति की भी कोई जो हेल्प है वो नहीं कर पाएंगे। आगे है लोकतंत्र युग में विभिन्न प्रकार के विचार पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित होते हैं। तो अब हमने इसका क्या बनाएंगे कि जो इसकी सफलता है लोकतंत्र की, वो कहाँ पे निर्भर करती है? जागरूकता पर। जितने ज़्यादा हम जागरूक होंगे उतना ही जो लोकतंत्र है वो सफल होगा। इसलिए हम इसका हेडिंग क्या बनाएंगे कि लोकतंत्र की सफलता के लिए ज़रूरी। लोकतंत्र युग में विभिन्न प्रकार के विचार पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित होते हैं। हमने उनको अच्छी तरह पढ़ना है, समझना है। तो हम कैसे उनको पढ़ेंगे, कैसे उनका वाचन करेंगे अगर हमें ये वाचन करने की योग्यता होगी। आगे है मनोरंजन में सहायक।
वाचन की अब अगली आवश्यकता या महत्व ये है कि ये मनोरंजन में भी सहायक होता है। घर में, यात्रा में, प्रतीक्षालय आदि नीरस जगहों पर वाचन द्वारा व्यक्ति अपने समय का सदुपयोग अच्छी तरह से कर सकता है। हम बैठे हुए होते हैं तो हम कुछ भी पढ़ सकते हैं। विश्राम को वाचन आनंददायक बना देता है, मीन्स आनंदमय बन जाता है। व्यक्ति कविता, कहानी, उपन्यास आदि पुस्तकों का वाचन करके रसानुभूति एवं आनंदभूति प्राप्त कर सकता है। मीन्स उसको आनंद भी मिलेगा और रस भी मिलेगा। इस प्रकार वाचन मानसिक थकान को मिटाकर नए ज्ञान की प्राप्ति भी करवाता है। आगे है रचनात्मक विकास में सहायक। जो वाचन है वो बच्चे के रचनात्मक विकास में भी सहायता करता है। वाचन के पश्चात विद्यार्थी भी कविता, कहानी आदि लिखने की चेष्टा कर सकता है। मीन्स वो भी लिखने के योग्य बन सकता है। आगे है कल्पना शक्ति का विकास। वाचन के साथ जो विद्यार्थी हैं उनमें कल्पना शक्ति भी विकसित होगी। साहित्यिक अध्ययन से विद्यार्थियों में कल्पना शक्ति विकसित होती है। आगे आत्मविश्वास। वाचन की शिक्षा या ऐसे कहो कि वाचन के साथ जो विद्यार्थी है उनमें आत्मविश्वास भी पैदा होता है। वाचन से उच्चारण में शुद्धता आती है। विद्यार्थी उचित यति, गति, लय से वाचन करना सीख जाता है। अब हम बात करेंगे वाचन के उद्देश्य। विद्यार्थियों को शब्द ध्वनियों का उचित ज्ञान कराना, क्योंकि जो शब्द ध्वनियाँ होती हैं उनको कैसे बोलना, उनके बारे में पूरा जो ज्ञान कराना वाचन का उद्देश्य है। उचित उतार चढ़ाव के साथ पाठ्य सामग्री को पढ़ने की योग्यता विकसित करना। हमारे पास अलग अलग ढंग की सामग्री होती है पढ़ने के लिए, जिनमें उतार चढ़ाव होते हैं, तो उसको पढ़ने के लिए हम योग्य कैसे बनेंगे? वाचन की सहायता से। इसके लिए वाचन वाचन का उद्देश्य क्या है कि उचित सामग्री को अच्छे ढंग से पढ़ने की योग्यता विकसित करना। विद्यार्थियों को सरसता, मधुरता के साथ धैर्यपूर्ण वाचन करना सिखाना। अगर हम देखो जल्दी जल्दी कुछ भी पढ़ेंगे तो हमें समझ नहीं आएगा। अगर हम सरसता, मधुरता के साथ धैर्यपूर्ण वाचन करेंगे तो हमें समझ भी आएगा और वो हमें संतुष्टि भी देगा। इस करके वाचन का उद्देश्य क्या है कि बच्चे को अच्छे ढंग से धैर्यपूर्ण वाचन करना सिखाना, विद्यार्थियों को नई शब्दावली से परिचित कराना तथा क्लिष्ट बच्चों का उच्चारण सिखाना। कुछ क्लिष्ट शब्दों का उच्चारण सिखाना मीन्स कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनको हम बोलते हैं कि ये कठिन शब्द हैं, उनका उच्चारण भी सिखाना वाचन का उद्देश्य है। विद्यार्थियों को वाचन संबंधी दोषों का निराकरण करना, क्योंकि कुछ विद्यार्थी ऐसे होते हैं जिनको वाचन करते समय कुछ समस्याएं आती हैं, कुछ उनमें दोष पाए जाते हैं, तो वाचन की सहायता से हम इनके जो दोष हैं उनको हम ठीक कर सकते हैं।
विद्यार्थियों को वाचन के प्रति रुचि विकसित करना। उन विद्यार्थियों की जो रुचि है वो वाचन के प्रति हमने विकसित करनी है, इसलिए भी वो अच्छे ढंग से वाचन करेंगे, जिससे वे रचनात्मक कार्यों में वाचन का सदुपयोग कर सकें। विद्यार्थियों को इस योग्य बनाना कि वे वाचन करते समय भाव ग्रहण कर सकें, एवं सुनने वालों को उनकी जो बात है वो समझ में आ जाए। अगर हम किसी के साथ बात कर रहे हैं, वो दूसरे को समझ नहीं आ रही, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। इस करके वाचन का उद्देश्य क्या है कि विद्यार्थियों को इस योग्य बनाना कि वो वाचन करते समय भाव ग्रहण कर सकें और जो सुनने वाला है उसकी बात को समझ सके। विद्यार्थियों के शब्द भंडार में वृद्धि करना। जब हम वाचन करते हैं तो शब्द भंडार में भी बाधा होता है, वृद्धि होती है। इसलिए वाचन का उद्देश्य क्या है कि विद्यार्थियों का जो शब्द भंडार है उसमें वृद्धि करना, उनको नए नए जो शब्द हैं वो सिखाना। विद्यार्थियों में स्वाध्याय की प्रवृत्ति जागृत करना। स्वाध्याय मीन्स अपने आप पढ़ने की, जिसको हम बोलते हैं सेल्फ स्टडी। तो वाचन का उद्देश्य क्या है कि विद्यार्थियों में अपने आप पढ़ने की जो आदत है वो डालना, पैदा करना। वाचन के प्रति रुचि उत्पन्न करके विद्यार्थियों को साहित्य क्षेत्र में प्रविष्ट कराना। अब साहित्य में कितने लेखक होते हैं, लेखिकाएँ होती हैं, तो वो अगर वो परफेक्ट थे, अपने अपने काम में निपुण थे, जैसे कि वाचन करना, तो फिर इस फील्ड में वो आ सकें, इस क्षेत्र में आ सकें, साहित्य के क्षेत्र में। इसलिए हम वाचन के साथ जो रुचि है बच्चों की उत्पन्न करेंगे तो वो जो विद्यार्थी हैं वो साहित्य क्षेत्र में प्रवेश कर पाएंगे। आगे है विद्यार्थियों में सतर्कता बनाए रखना व उनका वाचन के प्रति ध्यान केंद्रित करना। अब ना वाचन का उद्देश्य क्या है कि बच्चों को सतर्क बनाए रखना है, उनको एक्टिव बनाए रखना है, चुस्त बनाए रखना है और उनका जो वाचन के प्रति ध्यान है वो भी केंद्रित करना है। अगर वो ध्यान केंद्रित कर वाचन करेंगे तो वो अच्छा अच्छा सीख पाएंगे। आगे वाचन के द्वारा विद्यार्थियों में साहित्य के प्रति विस्तृत दृष्टिकोण विकसित करना, क्योंकि आज का जो टाइम है इसमें समस्या ये आ रही है कि जो बच्चे हैं, बड़े हैं, सभी मोबाइल फ़ोन की ਵਰਤੋਂ कर रहे हैं। कोई भी किसी प्रकार की साहित्य के संबंधित कोई कहानी है, उपन्यास है, कविताएं हैं, वो लोग नहीं पढ़ रहे हैं। बट वाचन के साथ हम विद्यार्थियों में साहित्य के प्रति जरा विस्तृत दृष्टिकोण है वो हम पैदा कर सकते हैं। हम उनको साहित्य की क्या महत्ता है, इसे क्यों पढ़ना चाहिए, ये हमें क्या सिखाता है, उसके बारे में जागरूक कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.